तो welcome back दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। तो हर रोज़ की तरह आज की जो टेक न्यूज़ है वो क्वाइट इंटरेस्टिंग होने वाली है। पूरा टेक न्यूज़ जरूर वॉच करके आना, आपको ज़रूर मज़ा आएगा। दोस्तों पिछले दिन में मैंने Redmi Note 14 series के रिगार्डिंग अपडेट शेयर किए थे। अब इसकी ऑफिशियल लॉन्च डेट भी कंफर्म हो गई है। 26 सितंबर को इसे ऑफिशियली चाइनीज मार्केट में लॉन्च किया जाने वाला है। साथ में जो भी कलर वेरिएंट्स है उसके भी इमेज बाहर आ चुके हैं। एंड अब ये भी कंफर्म हो चुका है जो Redmi Note 14 Pro and Pro Plus है उसमें I P sixty nine की रेटिंग आने वाली है। तो higher dust and water resistant यह स्मार्टफोन होने वाला है। एंड कैमरा के रिगार्डिंग ऑलरेडी अपडेट्स दे चुका हूँ। फिफ्टी मेगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर होगा विथ ओ I support. तो ओवरऑल देखा जाए तो फोन दिखने में भी अच्छा है। एंड ऑलरेडी कंपनी ने कंफर्म भी किया है कि इस बार जो इसका बिल्ड एंड डिजाइन है उसको और भी इम्प्रूव किया गया है। And Redmi Note 14 Pro भी हो सकता है कि नेक्स्ट मंथ इंडियन मार्केट में भी देखने को मिल जाए। तो पहले लॉन्च होने दीजिए, फिर जो भी प्राइस होगी आगे इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। अगली न्यूज़ की बात कर लूँ तो वो आईक्यू की तरफ से निकल के आ रही है। दोस्तों आईक्यू भी कंटिन्यू स्मार्टफोन लॉन्च करते जा रहा है। तो ऑलरेडी Z9 series में काफी सारे स्मार्टफोन लॉन्च हो चुके हैं, जिनमें इंडिया में already iQOO Z9 and Z9X launch हो गया है। तो अब इसमें एक और न्यू स्मार्टफोन जुड़ने जा रहा है iQOO Z9 Turbo Plus, जो कि Z9 Turbo already Chinese market में अप्रैल के मंथ में ही आया है। तो इसका बड़ा भाई आप इसे बोल सकते हो। तो स्पेसिफिकेशन की अगर मैं बात कर लूँ तो ये भी एक गेमिंग स्मार्टफोन होने वाला है। अपडेट्स आ रही है कि इसमें डायमेंसिटी 9300 प्लस का चिपसेट होने वाला है। ओवरऑल जो इसका अंतुतु स्कोर है वो अराउंड 2.3 मिलियन प्लस का देखने को मिला है। तो इससे आप समझ सकते हो कि जो परफॉर्मेंस है इसमें काफी अच्छी होने वाली है, गेमिंग वगैरह इसमें बेटर होने वाला है। इसके अलावा अगर इसमें बैटरी कैपेसिटी की बात की जाए तो आईक्यू ने कंफर्म भी किया है कि इसमें चौंसठ सौ एम एच की बैटरी आने वाली है विथ 80 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट। तो आप समझ लो कि 6000 से भी ज्यादा इसमें बैटरी कैपेसिटी को प्रोवाइड किया जा रहा है। पिछले ही न्यूज में मैंने आपको बताया था कि ओप्पो के थर्टीन में भी लगभग 6000 से ऊपर की बैटरी कैपेसिटी के साथ उसे लाया जा रहा है। तो आने वाले जो अपकमिंग स्मार्टफोन्स है स्पेशली फ्लैगशिप रेंज के, उसमें एक बैटरी कैपेसिटी को और भी ज़्यादा इंप्रूव किया जा रहा है। डिस्प्ले की अगर मैं बात कर लूँ तो इसमें भी 6.78 इंच की 1.5 के 144 हर्ट्ज एमोलेड डिस्प्ले होने वाला है। साथ में गेमिंग के लिए इसमें Q1 gaming chip को भी प्रोवाइड किया जा रहा है, जो कि ऑलरेडी आप iQOO 12 में देख चुके हो। तो ओवरऑल देखा जाए तो स्पेसिफिकेशन टॉप नॉच होने वाले हैं। एंड मेरे हिसाब से ये भी एक गेमिंग स्मार्टफोन ही होने वाला है। कैमरा की अगर बात की जाए तो पीछे की तरफ डुअल कैमरा का सेटअप देखने को मिल सकता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर, साथ में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। तो इंडियन मार्केट में iQOO Z9X भी लॉन्च हुआ है, उसे कितने लोगों ने बाई किया है ये नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। आगे देखना रहेगा कि iQOO Z9 Turbo Plus को इंडियन मार्केट में लाया जाता है कि नहीं। अगली न्यूज़ की बात कर लूँ तो वो सैमसंग की तरफ से निकल के आ रही है। दोस्तों सैमसंग का अपकमिंग फ्लैगशिप स्मार्टफोन यानी Galaxy S25 series, इसके रिगार्डिंग भी कुछ इंटरेस्टिंग लीक्स बाहर आ गए हैं। Galaxy S25 and S25 Plus को 3C certification पर स्पॉट किया गया है। उससे पता चला है कि जो Galaxy S25 है उसमें 25 वाट का fast charging support and S25 Plus में 45 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल सकता है। तो यह सैमसंग की तरफ से एक गुड न्यूज़ नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी आप जानते हो कि मिड रेंज प्राइस कैटेगरी में भी आजकल स्मार्टफोन ब्रांड्स 45 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट को अवेलेबल करा रहे हैं। एंड यह सैमसंग की तरफ से सबसे महंगा स्मार्टफोन होता है, तो डेफिनेटली सैमसंग को जो चार्जिंग स्पीड है उसको इम्प्रूव करना होगा। एटलीस्ट वह 60 वाट से ऊपर का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट तो इसमें अवेलेबल करा ही सकते हैं। तो इस बारे में आप क्या सोचते हो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। इसके अलावा जो Galaxy S25 Ultra है उसके कैमरा को लेकर भी अपडेट्स आ रही है कि इसमें भी बिल्कुल S24 Ultra की तरह पीछे की तरफ क्वाड कैमरा का सेटअप होने वाला है, जिसमें 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर देखने को मिल सकता है। तो लॉन्च में अभी टाइम है, लेकिन तीनों ही स्मार्टफोन इस बार Snapdragon 8 Gen 4 चिपसेट के साथ लॉन्च होने वाले हैं। तो न्यू प्रोसेसर की वजह से ऑलरेडी स्मार्टफोन महंगे होंगे, ऊपर से अगर कंपनियां चार्जिंग स्पीड को नहीं इम्प्रूव करती है तो डेफिनेटली मुझे नहीं लगता है कि एक अच्छा response upcoming Galaxy S25 series को मिलने वाला है। इसके अलावा दोस्तों आप देख लो on the other side Oppo and OnePlus जैसे ब्रांड्स है जो फ्लैगशिप स्मार्टफोन लॉन्च करते हैं तो वो भी 80 to 100 watt fast charging support को प्रोवाइड करा रहे हैं। तो इस हिसाब से सैमसंग को डेफिनेटली सोचना चाहिए कि वो चार्जिंग स्पीड को इम्प्रूव करे, इसकी वजह से और भी कस्टमर का अच्छा फीडबैक सैमसंग जैसे ब्रांड को मिलने वाला है, क्योंकि सैमसंग बाकी अदर कंपोनेंट्स पर तो ध्यान दे रहा है, लेकिन चार्जिंग एडेप्टर पर अगर वह फोकस करते हैं तो वो और भी बेटर होगा। अगली न्यूज़ को बात कर लूँ तो वो वीवो की तरफ से निकल के आ रही। दोस्तों Vivo V40 series already Indian market में लॉन्च हो चुका है एंड यह एक कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन था। इसकी प्राइस लगभग 35,000 से लेकर 40,000 के प्राइस कैटेगरी में लॉन्च की गई थी। तो इसमें एक और स्मार्टफोन जुड़ने जा रहा है Vivo V40e। इसकी भी लॉन्च डेट कंफर्म हो चुकी है, 25 सितंबर को इसे इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाने वाला है। ऑलरेडी इसका जो लैंडिंग पेज है वो वीवो इंडिया के वेबसाइट पर आ चुका है। साथ में अगर इसके मैं लुक्स एंड डिजाइन की बात कर लूँ तो इसमें क्लियरली आप देख सकते हो कि स्लिम डिजाइन होने वाली है। साथ में इसमें भी three D curved AMOLED display देखने को मिलेगी। पीछे की तरफ इसमें आप देख सकते हो कि एक तो पिल शेप्ड कैमरा लेआउट इसमें दिख रहा होगा, जिसमें टॉप में आप कैमरा को अगर देखते हो तो उसमें सोनी का I M X eight eight two sensor का यूज किया जाने वाला है with O I S and E I S दोनों का सपोर्ट प्राइमरी कैमरा सेंसर में मिलने वाला है, जो कि 50 मेगापिक्सल का कैमरा होगा। साथ में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड होने वाला है एंड जो इसका प्राइमरी कैमरा सेंसर है उससे आप मैक्सिमम 4K video recording कर पाओगे। इसके अलावा 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा होने वाला है। तो यह एक बजट स्मार्टफोन है। अपडेट्स आ रही है कि इसकी जो प्राइस है वो 20 से 30 हजार के रेंज में देखने को मिल सकती है। प्रोसेसर की अगर मैं बात कर लूँ तो डायमेंसिटी 7300 चिपसेट के साथ इसे लॉन्च किया जाएगा एंड डिस्प्ले के तौर पर इसमें 6.7 इंच की F H D plus AMOLED display होने वाली है, जिसमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट जो कि H D R ten plus support के साथ आ रहा है। इसके अलावा अगर बैटरी कैपेसिटी की बात की जाए तो इसमें पचपन सौ एम एच की बैटरी विथ 80 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिलने वाला है। तो अभी रिसेंट में जो Vivo T3 Pro launch हुआ है उसमें भी लगभग पचपन सौ एम एच की बैटरी कैपेसिटी को प्रोवाइड किया गया था। तो देखा जाए तो Vivo V40e भी एक स्टाइलिश स्मार्टफोन होने वाला है Vivo V40 series की तरह एंड डायमेंसिटी 7300 चिपसेट के साथ और भी अदर ब्रांड्स के स्मार्टफोन लॉन्च हो चुके हैं। तो जो लोग वीवो के स्मार्टफोन नहीं लेना चाहते हो तो दूसरे ब्रांड की तरफ आप जरूर से देख सकते हो। इसके अलावा इसमें दो कलर ऑप्शन में इसे लॉन्च किया जाएगा, एक तो ब्रोंज एंड दूसरा ग्रीन कलर ऑप्शन। तो 25 सितंबर को जैसे ही लॉन्च होता है फिर जो भी प्राइस होगी इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों जो लोग फ्लिपकार्ट के इस सेल में जो लोग एप्पल का मैकबुक एयर लेने की सोच रहे हो तो उस पर अच्छी डिस्काउंट अवेलेबल है। एप्पल का मैकबुक एयर जो कि एम थ्री चिपसेट के साथ अगर मैं बात कर लूँ एट जी बी रैम सपोर्ट के साथ two fifty six G B storage वाली, तो जनरली इसकी जो प्राइस है वो लगभग वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास रहती है। लेकिन अभी फ्लिपकार्ट पर जो सेल चल रहा है उसमें यह आपको अराउंड नाइन्टी सेवन थाउजेंड के आसपास अवेलेबल होने वाला है बैंक ऑफर्स मिलाकर। तो डेफिनेटली इसको आप जरूर से चेकआउट करना। साथ में इसका जो प्रीवियस जनरेशन है MacBook Air M two chipset के साथ जो लोग लेना चाहते हो एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ two fifty six GB storage वाला वेरिएंट, तो उसकी भी price around sixty seven to sixty eight thousand के आसपास है। तो डेफिनेटली इसको आप जरूर से चेकआउट करना जो लोग एप्पल के डिवाइस लेना पसंद करते हो तो। एंड अमेजोन एंड फ्लिपकार्ट दोनों पर सेल के रिगार्डिंग मैं एक अलग से बहुत जल्दी वीडियो भी बनाने वाला हूँ, डिफरेंट प्राइस कैटेगरी में कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होगा, तो उस वीडियो के लिए आप जरूर से वेट करना। तो फाइनली दोस्तों आज का हमारा टेक न्यूज यहीं पर समाप्त होता है। एंड आज की जितनी भी टेक न्यूज थी उसमें से कौन सा न्यूज आपको सबसे ज्यादा पसंद आया नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, साथ में लाइक करना मत भूलना। एंड रेगुलर बोल रहा हूँ कि इस चैनल का जो रीच है वो बहुत ज़्यादा कम है, तो वीडियोस देखने के साथ साथ दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करो, ठीक है। साथ में आप लोग मुझे ट्विटर इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, उन सब का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो लोग भी नए हो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो फिलहाल इस टेक न्यूज में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट टेक न्यूज में, तब तक ले stay safe and bye bye.